हाय गाइस, आज की क्लास में हम बात करेंगे Index और Match के फार्मूला की। समझेंगे कि होता क्या है, इसका सिंटैक्स क्या होता है, किस तरह से वर्क होता है, कहाँ कहाँ हम इसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, प्रैक्टिस किस तरह से कर सकते हैं, ये सारी चीजों की हम बात करेंगे। Index और Match को आपस में मिलाकर अगर हम कोई फार्मूला बनाते हैं, लाइक Index और Match नेस्टेड फार्मूला अगर हम लिखते हैं, तो ये लुकअप के फंक्शन की तरह काम करता है। जैसे हमारा वी लुकअप का फंक्शन होता है। वी लुकअप का फंक्शन क्या करता है, राइट साइड की वैल्यू को आपको पिक करके दे देता है based on your lookup value. Index और Match क्या करते हैं, Index और Match राइट एंड लेफ्ट दोनों साइड से वैल्यूज को पिक कर लेते हैं। एक एग्जांपल देता हूं मैं आपको। आप ये देख रहे हो आई कॉलम के ए कॉलम से लेकर के जी कॉलम तक हमारे पास कुछ डेटा है, row ID, order ID, ship, ship mode, customer ID, customer name, segment and sales, right. Similarly we have four columns over here, row ID, order ID, ship mode, customer ID. What I need is, हमें चाहिए कि बेस्ड ऑन ऑर्डर आईडी इसका शिप मोड क्या है, कस्टमर आईडी क्या है, रो आईडी क्या है, वो हम यहाँ से पिक कर लेंगे। अब वी लुकअप का फार्मूले से भी हम इसको कर सकते हैं, लेकिन वी लुकअप के फार्मूले से रो आईडी को हम पिक नहीं कर सकते, राइट, क्योंकि रो आईडी क्या है, इस वाले कॉलम के अंदर, इस वाले टेबल में लेफ्ट हैंड साइड पर है और मेरी लुकअप वैल्यू ऑर्डर आईडी है, तो इसके लुकअप वैल्यू के लेफ्ट साइड पर है, तो वी लुकअप का फार्मूला ये परफॉर्म नहीं कर सकता टास्क। कौन परफॉर्म कर सकता है? Index और Match का फार्मूला ये टास्क को परफॉर्म कर सकता है। इसीलिए कहा जाता है कि वी लुकअप से बेटर होता है Index और Match का फार्मूला, बट ऐसा नहीं होता है, ठीक है। सबका अपना अपना तरीका होता है लगाने का, सबकी अपनी अपनी खासियत होती है। और दूसरी बात, मेरी वीडियोस क्लास थोड़ी लंबी जरूर होती है, लेकिन डिटेल्ड होती है। एक्सप्लेन उसको मैं करता हूं ताकि आपके अच्छे से समझ में आए। अगर आप बोर हो जाते हो या फिर आपकी समझ में नहीं आता है, थोड़ा ज्यादा लंबी वीडियो जाती है, तो आप क्या करा करें कि आप वीडियो को पॉज करा करें, ब्रेक लिया करें, वापस आया करें, अदरवाइज नेक्स्ट डे उसको पढ़ा करें, ठीक है। चलिए हम अपनी वीडियो की बात करते हैं। Index और Match का फार्मूला लगाने से पहले हम पहले बात कर लेते हैं कि Index का फार्मूला क्या होता है। सेपरेट वाइज करते हैं इसको। एक है हमारे पास Index, एक है Match। ये दो फार्मूले हैं, इन दोनों को साथ में लगाया जाता है और अलग-अलग भी लगाया जा सकता है। तो पहले हम इनको एक एक करके समझते हैं कि Index का फार्मूला होता है क्या है। चलिए लगाते हैं।
Index, ये आपसे माँगता है एरे, ठीक है, ठीक है, चलो उसको एरे देते हैं, पहले एरे देते हैं फिर बाद में समझेंगे हमें करना क्या है, रिजल्ट क्या चाहिए बाद में समझते हैं सब कुछ। एरे दे दिया हमने इसको, कॉमा लगाया, ये आपसे पूछता है row number. Okay, so row number let's say मैं इसको बोल देता हूँ। अब आपने रो नंबर पता है ये किस चीज की माँगता है? रो नंबर जो आपने एरे के अंदर जो एरिया दिया है ना, इसको रेंज दी है, लाइक 2019 से लेकर के 2022, ये कितनी रोज हैं आपके पास? 1 2 3 4, 4 रोज हैं। इन 4 रोज में से रो नंबर कौन सी चाहते हो आप? लेट्स से दूसरी चाहता हूँ, यानी 2020 चाहता हूँ। बोलता है ठीक है। अब कॉलम नंबर, अब ये बहुत अंडरस्टूड है कि आपने जो आपने एरिया सेलेक्ट किया है ना, एरे जो सिलेक्ट किया है वो सिर्फ एक ही कॉलम का सिलेक्ट किया है, राइट। तो यहाँ पर आपको कॉलम नंबर देने की जरूरत नहीं है, या तो आप 1 कर सकते हो उसको, ठीक है, या फिर आप, आप क्लोज भी कर सकते हो उसको, इस तरह से क्लोज भी कर सकते हो और एंटर दे सकते हो, तो ये आपको 2020 दे देगा। अब ये 2020 इसने क्यों दिया? इसने 2020 इसलिए दिया क्योंकि आपने इसको ये एरे दिया और रो नंबर में आपने क्या दिया, दूसरा, ये रो ही नंबर है ना पूरा। अगर मेरा एरिया थोड़ा सा ओ भी होता तो लेट से मैं अपने एरिया को इंक्रीज कर लेता हूँ, ओ कर देता हूँ इसके अंदर, ओ एट हो गया। अब हमें यहाँ पर कॉलम नंबर देने की नीड है, यहाँ पर हमें कॉलम नंबर देना जरूरी है क्योंकि ये अब कंफ्यूज हो जाएगा कि मैं आपको कौन सी वैल्यू दूँ, क्या दूँ। तो मैं मान लीजिए मुझे निकालना है 510, ये वाली जो वैल्यू है ना 2020 की, 510 की जो जनवरी की वैल्यू है ये निकालनी है मुझे। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, ये रो नंबर तो दूसरा ही रहेगा ना, first and second, row number 2 रहेगा, कॉमा, कॉलम नंबर कौन सा है, कॉलम नंबर मेरा क्या है, second, first and second, second, enter, ये आ गया आपका 510। ये क्या हो रहा है, ये चीज हो रही है Index का फार्मूला आपको पोजीशन पूछता है आपसे और रिटर्न कर देता है आपके आउटपुट को। क्या पूछता है, रो नंबर पूछता है, कॉलम नंबर पूछता है और आपको रिजल्ट दे देता है। अब ये बात समझते हैं मैच का फार्मूला क्या करता है। चलिए मैच का फार्मूला समझते हैं, M A T C H, match. अब ये पूछता है आपसे lookup value. Lookup value let's say मुझे जानना है ये 2020 कहाँ लिखा है, 2020 कहाँ लिखा है। तो लेट्स से यहाँ पर मैं डबल कोट के अंदर 2020 कर देता हूँ, 2020, ठीक है। ये मेरी लुकअप वैल्यू है। मैं इस चीज को सर्च करना चाहता हूँ। लुकअप का मतलब क्या होता है, देखना, सर्च करना, राइट। लुकअप एरे कहाँ सर्च करना चाहते हो, अब आपको पता होना चाहिए कि ये कहाँ लिखा है 2020। तो मैं, मुझे मालूम है कि इस एरिया के अंदर कहीं ना कहीं लिखा है, ठीक है। सो कॉमा लगाएँगे अब यहाँ पर। अब ये पूछता है आपसे तीन आर्ग्यूमेंट पूछता है, less than, exact match, greater than. तो यहाँ पर हम करेंगे एग्जैक्ट मैच, मतलब बिल्कुल सेम होना चाहिए। तो इसके लिए आप जीरो प्रेस कर दो, bracket close, enter. Okay, so इसने एरर आई नो के क्यों दिया है, यहाँ पर ये डबल कोट हटा देंगे, ये लो जी, क्योंकि जो नंबर होते हैं ना, नंबर उनको कभी भी डबल कोट में नहीं लिखना चाहिए, ठीक है, उनको आपको नॉर्मली ऐसे लिख सकते हो, ठीक है। सो 2020 को हमने सर्च किया, कहाँ पर, यहाँ पर, और जीरो। सो अभी इसने दूसरी रो दे दी है, रो नंबर टू दे दिया इसने, वन एंड टू, ठीक है, ओके। अगर मैं कहूँ आपसे कि जनवरी कहाँ लिखा है, ये तो कॉलम में लिखा है ना, ये भी रो में ही है लेकिन कॉलम में भी है, ठीक है। सो इसके लिए आप क्या कर सकते हो, let's say match, lookup value क्या है आपकी, let's say January, lookup array, let's say मेरा लुकअप एरे यहाँ से यहाँ तक सर्च कर लो, ठीक है, कॉमा जीरो एंटर, क्या आपको दे दिया इसने दो, यानी कि दूसरे कॉलम पर लिखा है। क्यों? क्योंकि आपने कॉलम वाइज हॉरिजेंटल चलाया है इसको अब, ठीक है, ये हॉरिजेंटल चलाया है, इसीलिए इसने आपको कॉलम नंबर टू दिया है। लेट्स से अगर आपको फरवरी सर्च करना होता, फेब्रवरी, लेट्स से यहाँ पर हम हार्ड कोड में लिख देते हैं February, bracket open double quote Feb, अब एंटर मारेंगे, तीन आ गया यहाँ पर। क्यों आया तीन? ईयर, जैन, फेब, मार्च, ये चार, चार जगहों पर आपने रेंज दे रखी है अपनी, और इसमें से आपने तीसरा, तीसरे को सर्च किया, फेब को सर्च किया, तो उसने आपको थ्री दे दिया। Okay, so now the, now go back to your index का फार्मूला। इंडेक्स के फार्मूले में क्या होता है कि ये आप है ना, ये जो नॉर्मली टू एंड टू ये जो लिख रहे हो आप, ये हार्ड कोड लिख रहे हो, लाइक आपको लिखना पड़ रहा है, मैनुअली टाइप करना पड़ रहा है। अगर मैं आपसे कहूँ कि इसके अंदर मैच का फार्मूले के थ्रू आप अपने रो नंबर टू और रो नंबर थ्री को कर दो, ठीक है, तो आप इसको किस तरह से करोगे? Just give me one minute guys. Alright, so हम क्या बात कर रहे थे, हम पूछ, मैं बोल रहा था आपसे कि अगर हम इंडेक्स के फार्मूले के अंदर मैच के फार्मूले को इंक्लूड कर दें तो ये हमारी जो प्रॉब्लम है मैनुअली लिखने की, ये रिजॉल्व हो जाएगी, क्योंकि मैच का फार्मूला आपको पोजीशन बताता है, ये दो नंबर पे लिखा है, ये तीन नम-, तीसरे कॉलम पर लिखा है, समथिंग लाइक दैट, ये आपको पोजीशन बताता है। और इंडेक्स क्या करता है, जो इंडेक्स का जो एरे है वो आपको रिजल्ट देता है, राइट, जो भी आपको चाहिए। सो अब एक साथ लगाते हैं। अब क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन समझते हैं सबसे पहले। ये आपके पास एक छोटी सी टेबल दिख रही है, सो, इसके अंदर ईयर है 2019, 20, 21, 22, कुछ मंथ है जैन, जैन, फेब एंड मार्च। इसके अंदर हमारे पास कुछ सेल्स हैं, ठीक है। ये हमारे पास कुछ डेटा है, कुछ अमाउंट है, रेवेन्यू जनरेट किया है हमने, कुछ समथिंग लाइक दैट, इसको आप कुछ भी मान सकते हो। सो, अब हमें चाहिए कि जनवरी का कितना है, फरवरी का कितना है। यहाँ पर अगर मैं लिखूं फेब तो ये फरवरी का आ जाए, अगर मैं लिखूं मार्च तो मार्च का आ जाए, समथिंग लाइक दैट, ठीक है। सो, इसको कैसे कर सकते हैं? इसको करने के लिए हमें फार्मूला लगाना पड़ेगा इंडेक्स का। लगाएँगे इंडेक्स, ठीक है जी। अभी आपसे पूछ रहा है एरे, ठीक है, क्या चाहिए। आप इसको पूरा सिलेक्ट कर सकते हो, यहाँ से लेके यहाँ तक, ये पूरा सिलेक्ट कर लो, ठीक है। ये एरिया आपने सिलेक्ट कर लिया और इसको फ्रीज कर दो। अब फ्रीज करना आपको मैं ऑलरेडी समझा चुका हूँ, अगर आपने नहीं समझा है तो मेरी वीडियो नंबर 1, क्लास 1 और क्लास 2 में आप देख सकते हो। ऑलराइट, अब ये आपसे पूछता है रो नंबर, कौन सी रो नंबर चाहिए आप। मैं इसको बोलता हूँ रो नंबर के लिए मैं मैच का फार्मूला लगाना चाहता हूँ। मैच के फार्मूले, फार्मूले के अंदर मेरी लुकअप वैल्यू क्या है, क्या आप सर्च करना चाहते हो। मैं सर्च करना चाहता हूँ 2019, बोलता है ओके 2019 सर्च करो आप, कोमा लगाइए। कहाँ सर्च करना है, लुकअप एरे। लुकअप एरे क्या है, मैं बोलता हूँ यहाँ से लेकर यहाँ तक की मेरी एरिया है, इसको फ्रीज कर दो, अगेन कोमा लगाओ, exact match 0, comma close, again comma, row number मेरी क्लियर हो गई है। अब इंडेक्स के फार्मूले में हम दोबारा आ चुके हैं। अब ये पूछता है कॉलम नंबर, तो वापस मैं इसको कॉलम नंबर देता हूँ M A T C H match. Lookup value क्या है, लुकअप वैल्यू अब मेरी वाली है मार्च, ठीक है। अब यहाँ पर मैं जो भी टाइप करूँ वो आ जाए, तो इसको मैं फ्रीज कर दूँगा, ठीक है। मैंने इसको फ्रीज कर दिया, कॉमा लगाया, लुकअप एरे। अब लुकअप एरे मुझे पता है यहाँ से लेके यहाँ तक कहीं भी मिल सकता है वो, ठीक है। तो इस एरिया को मैं कर दूँगा lock, comma zero, bracket close, enter. ये आ गया 542। अब इस फॉर्मूले को नीचे तक ट्रैक कर देंगे। सब सी दिस 542, 663, 707, 719, एग्जैक्टली सेम है, राइट। लेकिन जैसे ही आप इसको चेंज करते हो फैब, ये चेंज हो जाता है। इसको अगर आप चेंज करते हो जैन, तो ये जैन का चेंज हो जाता है। This is how it works. चलिए अब एक बड़ा एग्जांपल दे देते हैं। एग्जांपल ये है हमारा कि हमारे पास ये डेटा है, इस डेटा में मुझे ship mode, customer ID and row ID चाहिए बेस्ड ऑन ऑर्डर आईडी। चलिए वी लुकअप के फार्मूले से आ सकता है, लेकिन रो आईडी नहीं आएगी, ठीक है। और चलो इसको करते हैं पहले इंडेक्स एरे क्या है आपका, मैं बोलता हूँ जी एरे मेरा यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये डिपेंड ऑन यू कि आप एरे क्या लेते हो। यहाँ से यहाँ तक मेरा एरे है और इसको मैंने फ्रीज कर दिया। रो नंबर क्या है आपकी, मैं बोलता हूँ मैच का फार्मूला लगाऊंगा मैं। लुकअप वैल्यू को मैं सर्च करना चाहता हूँ, लुकअप वैल्यू को भी मैं फ्रीज करूंगा लेकिन कॉलम लेवल पर, कॉमा लगाएंगे। लुकअप एरे क्या है, ये आपको ऑर्डर आईडी कहाँ मिलेगा, ऑर्डर आईडी आपको यहाँ मिलेगा ना, तो यहाँ से लेके यहाँ तक हम एरिया दे देंगे लुकअप वैल्यू के अंदर एंड कोमा जीरो। ये तो हो गई मेरी रो नंबर की बात। अब बात करते हैं कॉलम नंबर, इंडेक्स के फॉर्मूले का कॉलम नंबर। अब यहाँ लगाते हैं वापस से हम मैच का फार्मूला। लुकअप वैल्यू क्या है, लुकअप वैल्यू मेरी ये है, ठीक है, शिप मोड। तो शिप मोड को मैं सर्च कर लिया, लेकिन अब मुझे मालूम है कि मैं इस फार्मूले को कस्टमर आईडी वाले कॉलम में भी ड्रैग करूंगा, तो इसके लिए मुझे इसको रो लेवल पर फ्रीज करना पड़ेगा। तो उसके लिए क्या करना होता है, एफ फोर बीच में के एंड वन के बीच में हमें करना होता है। ये, ये मैं फ्रीजिंग वाला सब कुछ समझा चुका हूँ, ओके, तो मैं इसको डिटेल में नहीं समझाऊंगा। लुकअप वैल्यू मेरी क्लियर हो गई है। लुकअप एरे, लुकअप एरे ये शिप मोड आपको कहाँ मिल सकता है, मैं बोलता हूँ यहाँ से लेकर यहाँ तक इस वाले एरिया के अंदर कहीं भी मिल सकता है, और इसको हम फ्रीज कर देंगे, कॉमा जीरो एंड एंटर। ये हो गया स्टैंडर्ड क्लास। इसी फार्मूले को यहाँ ड्रैग कर दो, ये आ गया। अभी क्रॉस चेक भी करेंगे, इसको कॉपी करो, यहाँ पेस्ट कर दो रो आईडी के, ये आ गया। अब फॉर्मूले को नीचे तक ड्रैग कर दो, ये लीजिए, ये आपका कंप्लीट क्लियर आंसर आ गया। लेट्स से कोई भी एक रैंडम वैल्यू चेक कर लेते हैं, ये वाली चेक कर लेते हैं, यहाँ पर सर्च करते हैं इसको, ओहो sorry, control F control V, ये आ गया। फर्स्ट क्लास है, फर्स्ट क्लास आ रहा है हमारे पास यहाँ पर। इसका कस्टमर आईडी है one five one four five, one five one four five, row ID है इसका आठ, रो आईडी है इसका आठ। लेट से रो आईडी को नाइन कर देते हैं, तो नाइन हो गया यहाँ पर, सी दिस नाइन हो गया यहाँ, ठीक है। सो कंट्रोल जी कर देते हैं वापस। ओके, सो मैं अगर आपको बोल दूं, अब इसकी खासियत पता है क्या होती है index match की, अगर आप इसको चेंज करोगे ना सेगमेंट में, शिप मोड को अगर आप कर देते हो सेगमेंट, सेगमेंट, तो सी दिस सेगमेंट आने स्टार्ट हो जाएंगे इसके, ठीक है। अगर आप उसका कस्टमर नेम करना चाहो और यहाँ डालना चाहो कस्टमर नेम, तो कस्टमर के नेम आने स्टार्ट हो जाएंगे। So this is how it works. Index match की क्वालिटी ये है। तो फॉर एग्जाम्पल अगर आपके डेटा के अंदर आपको सेल्स भी चाहिए, सेल्स का कॉलम है ना ये, ये रहा। सो अब आपको फार्मूला लगाने की जरूरत नहीं है, इसी को यहाँ तक ड्रैग कर दो, just drag it, control R, और आपके पास उसकी सेल्स भी आ जाएंगी। ठीक है, सो इस तरह से इसको किया जाता है। इसकी प्रैक्टिस करिए और ये प्रैक्टिस वर्कबुक मैं आपको शेयर करता हूँ। Okay, alright guys, thank you very much.